नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूप चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24, 25 और 26 नमंबर तूला रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुश खबरी लेकर आये हैं जिनने सुनकर आप सभी के होस उड़ जाएंगे जहां दोस्तों तो दोस्तों वीडियो को थोड़ा सभी मिशना करें थोड़ा सभी इसकिपना करें और इन्हें सुरू से लेकर आंत तक देखें क् लेकिन दोस्तों यह समय में एक गल्टी भोल कर मत्म करन enem भगवान सभी के घर नहीं आते हैं उनके घर आते हैं जिनके अच्छे कर्म अच्छे धर्म होते हैं जो लोग भगवान के सच्चे भगत होते हैं जो लोग अच्छे कर्म करते हैं जिनके अच्छे कर्म का भंडा भर जाता है तो दोस्तों एक ना एक दिन भगवान उनके घर भंड़ों को फोड़ने के लिए एक ना एक दिन आवशी आते हैं अलाकि दोस्तों याँ बात सच है कि भागवान साथ चार दर्शन नहीं देते हैं लेकिन दोस्तों भेस बदल कर संकेत दे कर उनको मदद जरूर करते हैं जहां दोस्तों और आप आने वाले यह तीन दिनों के अंदर भी आप से भी के जीवन काल में कुछ एसे ही महत्यपुन घटनाएं होने वाले हैं जो कि भागवान भोलेनात के दर्शन आपको होगा बस आपको पहचानने की जरत होगी और कुछ विशेश बातों को ध्यान रखने की आवसकता होगी तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सभी जानकरियां बहुत ही गहरी तरीके से ग्रह गोचर पर आधारित है और जोतिस सास्तरों के अनुसार हम सभी विधी विधान से इस वीडियो में बताने वाले हैं कि दोस्तों कौन से संकेत आपको आने वाले यह तीन दिनों की अंदर मिलने वाले हैं गोलेनत आपको कौन-कौन सी वड़ी खुश खबरियां देने वाले हैं और क्या क्या सुधार होंगे तो दोस्तों आन तक देखिएगा उसे पहले दोस्तों जो विक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल लिखेगा दोस्तों गुरुजी खा और भगवान महाकाल का सीधा आशिर्वात पाएगा तो दोस्तों जरूर प्लिख हैं और अज्या पिस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को भी सबस्क्राइब कर लें गया करते हैं सुरुवाद करते हैं एक अच्छे विचार से एक अच्छे ज्यान से जो कि दोस्तों आपको इंदिन में एक। सकती जगरित करेगी कि एक बार की खता है देव रिशी नारत और रिशी अंगारा कहीं जा रहे थे रास्ते में उनकी नजर एक मिठाई की दुकान पर पड़ी दुकान के नजदी की जोटी पतलों का धेर लगा हुआ था वो जोठन को खाने के लिए जैसे ही एक कुटा आता ह वेसे ही उस दुकान का मालिक उसको जोर से डंडा मारता है डंडे की मार खाकर कुटा चीकता हुआ वहां से चला जाता है ये दिर से देखकर देव रिशी को हंसी आ गई रिशी अंगारा ने उनसे हंसी का कारण पूछा नारत बोले है रिशीवर यह दुकान पहले एक कंज उस वेक्ति की थी अपने जिंदिगी में उसने बहुत सारा पेशा इकठा किया और इस जन में वो कुटा बनकर पैदा हुआ और यह दुकान मालिक उसी का पुत्र है देखें जिसके लिए उसने वेसुमार धन इकठा किया आज उसी के हाथों से उसे जूठा भोजन भी नह जरूर करें तो चलिए सुरू करते हैं तो आये दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि तीन दिनों के अंदर भगवान भोलनात आपको कौन से संकेत देने वाले हैं कौन से साबधानियां आपको इन दिनों में रखने होंगे कौन-कौन से उपाय करना चाहिए ताकि भोलनात जब भी आते हैं नंदी बाबा की रूप में आते हैं याने की बैल के रूप में आते हैं यदि दोस्तों आपके घर में बैल आये तो दोस्तों इन्हें आप भगवान भोलनात का अधार मानना है भोलनात का संकेत मानना है कि यह तीन दिनों के अंदर भगवान भोलनात आपके घर आये हैं जहां दोस्तों इसका उपरां दोस्तों आप सभी को बता दें कि अधि के जीवन काल में कोई ऐसा साधू बाबा आजाए जो की मुझे हमेशा हर हर महाधेव का नाम लेता हो तो दोस्तों इन से आपको समझ जाना है कि महाधा आपके घर आये हैं और दोस्तों इनके साथ साथ आपको इन दिनों में कौन-कौन सी गलतिया नहीं करनी है तो दोस्तों यह समय इन बातों को ध्यान में रखना है कि अगर आपके जीवन काल में इन्हें मदद करने के लिए कोई वस्तू है तो दोस्तों इन्हें जरूर मदद किजिएगा और ना हो तो दोस्तों इन्हें परणाम कर आप इन्हें आगे जाने की इजाज़त दे दें लेकिन दोस्तों धुतकारने की गलती भूल से भी ना करें जहां दोस्तों क्योंकि दोस्तों भगवान अक्सर एसे ही परिक्षा लेते हैं कि उनका भक्त उनके परती केसा सरधा रखते हैं तो दोस्तों आने वाले इन तीन दिनों में इन बातों को ध्यान रखें गर आप इन बातों को ध्यान रखेंगे तो दोस्तों यकीन मानिये कि भोलेनात आप सभी के आने वाले जीवन को सभी मनो कामनाय पूर्ण कर देंगे जहां दोस्तों तो आई दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि भुलनात के आसिरवात से आने वाले यह तीन दिनों के अंदर आप सब्यकी जीवन में आपके घर के माहूल में परतेक छेतर में क्या-क्या चमत कार करेंगे और दोस्तों यह तीन दिनों के अंदर में भगवान भोलेनाद के आशिरवात पाने के लिए कौन शाँ उपाय करना चाहिए तो यह दोस्तों बात करते हैं दोस्तों यह शमय भगवान भोलेनाद के आशिरवात से आपके दोस्तों रुके वे कारों को पूरा करने के लिए बहुत ही शमय अनुकूल है किसी परवाव सलिवेक्ति से मुलाकात आपके लिए बहुत ही लाबदायक रहेगी था विशेस मुद्व पर विचार्ज मुमर्ज भी होगा साथ साथ सोसाष्टी से समने किसी किसी विव्यादत मामले में आपका परस्ताब भी निरने रहेगा दोस्तों दूसरों की राय और गतिविधियों पर ध्यान देने की वज़ाए खुद पर ही भरोसा रखें यसे आप अपने दिन चार्य को बहुत ही अनुसासित और विवस्तित तरीके से वेतित करेंगे और तना आपसे भी रात मिलेगा यसे साथ साथ दोस्तों इन दूनों में आपको शाबधानियां भी देख कर चलनी होगी अन गत्यविदियों के साथ साथ पारिवारी मुद्धों पर भी ध्यान दें अपने आलस गुसे जेसी अब गुनों पर सुधार करें कोई विविजना बनाने से पहले उस पर अच्छी तरह सोच विचार करना आपके लिए कारियां को शुगम बनाएगा दोस्तों वैबसा में भी किसी कर्मचारी का नकार्तम रवया माहूल में खराब कर सकता है ये लिए कोई भी फैसला लेने से पहले अनुविर की सलाज जरूर लें पांटर से समने जुड़ी बिजनस में कुछ बदलाव समने योजना बनेगी घर का माहूल सुखद और सांती पुन बना रहेगा किसी पुरान मित्र से मुलकात होगी तब पुरान यादय ताजा भी होगी दोस्तों अपना कार भर दूसरों से बांट लेने से आप अपने वैक्तित कार में भी बहत्री समय वितित कर पाएंगे दोसरों की राय और गत्तिविदियों पर ध्यान देने की वज़ए खुद पर ही भरोसा रखें इसे आप अपने दिन चार्य को बहुत ही अनुसासित और वैवसित तरीके से वेतित कर पाएंगे और तना आप से भी रात मिलेगी और दोस्तों बिजनेस समय दिक कोई सरकारी ममला चल रहा है तो दोस्तों भगमान महाकाल के हसीरवात से आपको सफलता मिलना तई है कारचेतर में कारचारियों और साहगियों की शलाबया भी महत्र दिया जाएगा निस्यति आपको कोई उची सामाधान मिलेगा महिला वर को अपने केरियर में विशेश शफलता भी हाशल होगी कि पारवारी महौल में मांगली कारचा मिधिक को योजना बनेगी प्रेमे प्रेमिका को डेटिंग पर जाने का अबसर भी मिलेगा जोरिते बात करें नसुमें खिंचा फ्ता दर्द की समस्या पारिसान करेगी वैवाम को अपने दीन चार्य में शामिल करना बहुत जरूरी रहेगा अधै hasnके बात करताब की उपाय के बारे में दोस्तों भोलनात एक मात्र एसे देवता है जो मात्र एक लोटा जल से भी प्रशन हो जाते हैं इसमें उन्हें प्रशन करने के लिए जल बेलपत्र धाथुरा भांग चंदन आदे भी अरपित करें ताकि उनकी किरुपा पाजा सके जो तीस सास्तर के अनुसर भागवार्ण शिव को बेलपत्र अपित करने से जल्दि उनका आशिरवत प्राप्त होता है कमें पर व fave ठीटो को लाइक शेर जरूर करें धन्यवाद